लोगसबाचुनाओं दोजार चौबिस में निन्यानवे सीटे जीत का राश्ट्य राजनीती में अपनी भूमिका को मजबूत करने के बाद कॉंग्रेस पार्टी की कारिस समिती की बैठक बुलाए गई कॉंग्रेस में निन्याने लेने वाली शीष संस्था, CWC की बैठक नई दिल्ली के अशोका होटल में की गई थी जिसमें लोगसबाचुनाओं पर नामों और भवश्य की रणनीतियों पर मातवपून विचार विमर्श हुआ पार्टी प्रमुक मलेक आजुन खडगे, सुनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियांगा गांधी वाजवा के अलावा बाकी के शीष नेता भी इस बैठक में शामिल थे प्रस्ताव पार्ट किया है कि राहुल गांधी को लोगसभा में विपक्ष का नेता बनाने की मांग उने पर राहुल गांधी ने इस बारे में सोचने के लिए कॉंग्रिस वर्किंग कमिटी के सदस्यों से कुछ वक्त मांगा है वहीं बैठक में कॉंग्रिस ने बीचेपी पर भी जोड़दार हमला किया सुनिए इस प्रस्ताव में यह कहा गया है कि 2024 के चुनाव नरेंदर मोधी जी को एक व्यक्तिगत राजनीतिक और नेतिक हार यह जीत है जनता की जीत, किसानों की जीत, युवाओं की जीत, दलित आदिवासी पिष्डे वर्गों की जीत, श्रमिकों की जीत, महिलाओं की जीत है, यह जीत है सम्मिधान को सुरप्षद रखने के लिए अलागे फिल्हाल राहूल गानी ने इस बारे में सोचने के लिए कॉवर्णिन कमेंटी के संदसे से कुछ वक्त मांगा है लेकिन अमीद है कि राहूल इस बत को दरूर समालेंगे